सीएम केसीआर ने टीआरएस नेताओं को उपराष्ट्रपति चुनाव में राष्ट्रपति चुनाव में अपनाई गई नीति का पालन करने की सलाह दी। सीएम केसीआर ने विपक्षी गठबंधन की उम्मीदवार मार्गरेटा अल्वा को समर्थन देने का फैसला लिया है। टीआरएस के सोलहवां सांसद संसद भवन में उपराष्ट्रपति चुनाव में मार्गरेट अल्वा के समर्थन में मतदान करेंगे। सीएम केसीआर ने टीआरएस नेताओं को उपराष्ट्रपति चुनाव में राष्ट्रपति चुनाव में अपनाई गई नीति का पालन करने की सलाह दी। सीएम केसीआर ने विपक्षी गठबंधन की उम्मीदवार मार्गरेटा अल्वा को समर्थन देने का फैसला लिया है। टीआरएस के सोलहवां सांसद संसद भवन में उपराष्ट्रपति चुनाव में मार्गरेट अल्वा के समर्थन में मतदान करेंगे। केंद्रीय मंत्री किशन रेड्डी ने कहा है कि अगले चार साल में देश में सौ से ज्यादा हवाई अड्डे बनेंगे। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री ने सत्ता में आने के बाद सड़क परिवहन व्यवस्था का तेजी से विकास हुआ है, जबकि देश में चौसठ हवाई अड्डे में वे एक सौ अठारह पर पहुंच गए हैं। केंद्रीय मंत्री किशन रेड्डी ने हैदराबाद हाईटेक प्रदर्शनी में आयोजित प्रवास तीन दशमलव शून्य सम्मेलन का उद्घाटन किया। उन्होंने कहा कि देश भर में बेहतरीन हवाई बनाए गए हैं। उन्होंने कहा कि पूरे देश में नब्बे हजार राष्ट्रीय राजमार्ग का निर्माण किया गया है, सत्तर हजार नई सड़कें जुड़ी है। किशन रेड्डी ने कहा कि ठोस योजना के साथ सड़कों के निर्माण से देश में हादसों में कमी आई है। उस्मानिया विश्वविद्यालय ने अपना बयासीवीं दीक्षांत समारोह मनाया। छात्रों, मेजबानों, प्रमुख नेताओं, राज्यपाल और सीजेआई की उपस्थिति में स्नातक समारोह बड़ी धूमधाम से चला। मेधावी छात्रों को गोल्ड मेडल दी जाती है। राज्यपाल ने पीजी हिंदी सेक्शन की छात्रा सना को स्वर्ण पदक से सम्मानित किया। मुख्य अतिथि के रूप में राज्यपाल तमिलसाई और सीजेआई न्यायमूर्ति वीरमन्ना उपस्थित थे। राज्यपाल ने कहा कि उन्हें ओयू दीक्षांत समारोह में भाग लेकर खुशी हो रही है। सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता है। उन्होंने कहा कि कड़ी मेहनत की सफलता का राज है।
We are not there to do ordinary things. We are here to do extraordinary things because we have the capacity. You introspect whether I am doing everything for my capacity. No, we are, as a doctor, I am telling we are using only 10% of our brain capacity. Use it fully. We are, God has given you all efforts, with all your efforts, use it fully so that you can achieve great results. Always have some aim. Always have some goal. I have to achieve all these things. Without that, we cannot achieve greater things in the world, because as it is said, when the Chief Justice of India is sitting with, without efforts, he cannot occupy this position.
Bharat के मुख्य न्यायाधीश एन वी रमना को ओयू के बयासीवीं दीक्षांत समारोह में राज्यपाल द्वारा डॉक्टरेट की मानव उपाधि से सम्मानित किया गया। उन्होंने कहा कि टैगोर, नेहरू और अंबेडकर जैसे महान लोगों ने भी इस विश्वविद्यालय से डॉक्टरेट की उपाधि प्राप्त की थी। उन्होंने कहा कि उन्हें ओयू लॉ कॉलेज में प्रवेश नहीं मिला, उन्हें वह अवसर नहीं मिला। एन वी रमना ने उस्मानिया विश्वविद्यालय को एक बहुत ही गतिशील शैक्षिक केंद्र के रूप में प्रशंसा की।
सीजेआई एनवी रमना ने सुझाव दिया कि छात्रों को अपने जीवन में उत्थान के लिए अपनी मातृभाषा और मातृभूमि को नहीं भूलना चाहिए। मंत्री हरीश राव ने कहा कि मां का दूध डिब्बे के दूध से बेहतर है। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि बच्चे को पहले घंटे में दिए जाने वाला मां का दूध टीकाकरण के बराबर है। मंत्री हरीश राव ने पेटला बुर्जू में सरकार दवाखाना में स्तनपान बैंक का उद्घाटन किया। उन्होंने कहा कि मां के दूध के अलावा और कोई अमृत नहीं है। मंत्री हरीश राव ने कहा कि मां का दूध बच्चे के स्वास्थ्य के लिए बहुत जरूरी है। मंत्री हरीश राव ने कहा कि मां का दूध डिब्बे के दूध से बेहतर है। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि बच्चे को पहले घंटे में दिए जाने वाला मां का दूध टीकाकरण के बराबर है। मंत्री हरीश राव ने पेटला बुर्जू में सरकार दवाखाना में स्तनपान बैंक का उद्घाटन किया। उन्होंने कहा कि मां के दूध के अलावा और कोई अमृत नहीं है। मंत्री हरीश राव ने कहा कि मां का दूध बच्चे के स्वास्थ्य के लिए बहुत जरूरी है। मंत्री तलसानी श्रीनिवास यादव ने कहा कि भारत की आज़ादी की पचहत्तर वर्षगांठ को भव्य तरीके से आयोजित करने के लिए सरकार सभी इंतजाम करेगी। उन्होंने कहा कि इस माह के 9 से 22 तारीख तक हीरक जयंती मनाया जा रहा है। मंत्री तलसानी श्रीनिवास ने फिल्म विकास विभाग के अधिकारियों, फिल्म चैम्बर ऑफ कॉमर्स के प्रतिनिधियों और अन्य के बीच मसब टैंक स्थित कार्यालय में एक विशेष बैठक का आयोजन किया। शक हस्तम पार्टी के लिए भी शक पर पड़ रहे हैं। तमाम बड़े नेता पार्टी छोड़ रहे हैं। मुनुगोडु के विधायक कोमटिरेड्डी राजगोपाल रेड्डी ने पार्टी छोड़ने के 24 घंटे पहले एआईसीसी के एक अन्य वरिष्ठ नेता दासोजू श्रवण ने भी पार्टी को अलविदा कह दिया। इससे कांग्रेस पार्टी सदमे में है। दासोजू श्रवण ने कहा कि टीपीसीसी प्रमुख रेवंत रेड्डी कांग्रेस पार्टी के सिद्धांतों के खिलाफ काम कर रहे हैं और पार्टी छोड़ रहे हैं क्योंकि वह इसे सहन नहीं कर सके। दासोजू श्रवण ने कहा कि रेवंत रेड्डी कांग्रेस को बर्बाद करने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि उच्च वर्ग के अहंकार के कारण कांग्रेस पार्टी में अराजकता जारी है। उन्होंने सर्वेक्षण के नाम पर झूठी रिपोर्ट देने और अपनी ही पार्टी के नेताओं को कमजोर करने की आलोचना की। कांग्रेस सांसद कोमटिरेड्डी वेंकट रेड्डी ने टीपीसीसी प्रमुख रेवंत के खिलाफ सनसनीखेज टिप्पणी की और उन पर पार्टी से बाहर करने की कोशिश करने का आरोप लगाया। वेंकट रेड्डी ने रेवंत रेड्डी से पूछा कि वह मूल कांग्रेस पार्टी के साथ क्या करना चाहते हैं। रेवंत की एंट्री के बाद से कई लोग पार्टी छोड़ चुके हैं। कांग्रेस सांसद कोमटिरेड्डी वेंकट रेड्डी ने टीपीसीसी प्रमुख रेवंत के खिलाफ सनसनीखेज टिप्पणी की और उन पर पार्टी से बाहर करने की कोशिश करने का आरोप लगाया। वेंकट रेड्डी ने रेवंत रेड्डी से पूछा कि वह मूल कांग्रेस पार्टी के साथ क्या करना चाहते हैं। रेवंत की एंट्री के बाद से कई लोग पार्टी छोड़ चुके हैं।
वैस्कुलर सर्जरी दिवस के उपलक्ष्य में एशियन वैस्कुलर अस्पताल 75 लोगों की मुफ्त सर्जरी कर रहा है। अस्पताल के सीईओ डॉक्टर लिली ने कहा, उन्होंने सोमाजीगुड़ा प्रेस क्लब में इस जानकारी का खुलासा किया। वैस्कुलर सर्जरी दिवस के उपलक्ष्य में एशियन वैस्कुलर अस्पताल 75 लोगों की मुफ्त सर्जरी कर रहा है। अस्पताल के सीईओ डॉक्टर लिली ने कहा, उन्होंने सोमाजीगुड़ा प्रेस क्लब में इस जानकारी का खुलासा किया। गणेश चतुर्थी के मद्देनजर जीएचएमसी और एचएमडी मुफ्त मिट्टी की मूर्तियों के वितरण और विसर्जन की व्यवस्था पर ध्यान दे रहे हैं। बल्दिया ने 8 इंच से 1.5 फीट की ऊंचाई वाली 6.6 लाख मूर्तियों के लिए करीब 3 करोड़ रुपए खर्च करने के लिए निविदाएं आमंत्रित की है। ज्ञात है कि उच्च न्यायालय के आदेश की पृष्ठभूमि में मूर्तियों के विसर्जन के लिए अस्थायी पोर्टेबल पानी के टैंकों के निर्माण के लिए निविदाएं आमंत्रित की गई है। एनजीओ के उच्च न्यायालय के पहले के दृष्टिकोण के जवाब में कि प्रदूषण बढ़ रहा है, पीओपी की मूर्तियों के विसर्जन को लेकर कोर्ट ने आदेश दिया है कि पीओपी की मूर्तियों को तालाबों में नहीं विसर्जित किया जाएगा। उत्सव के लिए केवल 3 सप्ताह शेष है। अधिकारी मिट्टी की मूर्तियों के वितरण और अस्थायी ताल के व्यवस्था में व्यस्त है। हुसैन सागर में दबाव कम करने के, के लिए 8 प्रति जोन के 50 पोर्टेबल पानी के टैंक बनाए जाएंगे। भारत के स्वतंत्रता हीरक जयंती पखवाड़े के तहत रविंद्र भारती में इस महीने की 9 से 21 तारीख तक मुख्य हॉल में विभिन्न कार्यक्रम आयोजित करेंगे। इन कार्यक्रमों का विवरण उत्सव समिति के राज्यसभा सदस्य के केशव राव द्वारा जारी किया गया। के केशव राव ने कहा कि राष्ट्रीय आंदोलन की भावना को दर्शाने के लिए 9 तारीख को वंदे मातरम नृत्य कार्यक्रमों के साथ उत्सव की शुरुआत होगी। 75 सदस्यों के साथ गुरु कला कृष्ण मंडली पेरनी नृत्य प्रदर्शन करेगी। अल्लापुर मंडल के राजीव गांधी नगर सी ब्लॉक में नई सीसी सड़कों का निर्माण किया जा रहा है। पार्षद सबीहा गौसुद्दीन ने निर्माण कार्यों का निरीक्षण किया। अल्लापुर मंडल के राजीव गांधी नगर सी ब्लॉक में नई सीसी सड़कों का निर्माण किया जा रहा है। पार्षद सबीहा गौसुद्दीन ने निर्माण कार्यों का निरीक्षण किया। फाउंडेशन के सदस्यों ने कहा कि वे श्री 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 आत्मानंदीयमयी अमगारी के निर्देशन में मूर्ति मंच के रूप में 7 अगस्त को निःशुल्क सुषमा क्रिया योग दीक्षा कार्यक्रम का आयोजन कर रहे हैं। फाउंडेशन के सदस्यों ने कहा कि वे श्री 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 आत्मानंदीयमयी अमगारी के निर्देशन में मूर्ति मंच के रूप में 7 अगस्त को निःशुल्क सुषमा क्रिया योग दीक्षा कार्यक्रम का आयोजन कर रहे हैं। फ्री मेंशन लॉज मोर लैंड 25 के कहा कि समाज सेवा की दृष्टि से इस माह की 7 तारीख को दुर्गाबाई देशमुख अस्पताल में निःशुल्क प्लास्टिक सर्जरी चिकित्सा शिविर का आयोजन किया जा रहा है। उस संस्था के प्रतिनिधि जी जी चौधरी, सत्यजीत तुलजापुलकर, अल्ताफ अहमद ने बताया कि अब तक उनकी संस्था के तत्वावधान में करीब 400 गरीब मरीजों को मुफ्त प्लास्टिक सर्जरी की जा चुकी है।
साधना के कार्यकारी अध्यक्ष चिक राहुल ने कहा कि उनका उद्देश्य श्रमिकों के लिए स्वास्थ्य शिविर आयोजित करना और उन्हें और उनके बच्चों को बेहतर चिकित्सा सुविधा प्रदान करना है। साधना के कार्यकारी अध्यक्ष चिक राहुल ने कहा कि उनका उद्देश्य श्रमिकों के लिए स्वास्थ्य शिविर आयोजित करना और उन्हें और उनके बच्चों को बेहतर चिकित्सा सुविधा प्रदान करना है। कीसरा ग्राम पंचायत के तहत हो रहे अवैध निर्माण पर पंचायत अधिकारियों ने शिकंजा कसा। अधिकारियों ने पाँच दिन पहले नोटिस देकर शुक्रवार को जेसीबी लाकर तोड़ दी। एमपीओ मंगतायार ने कहा कि कीसरा पंचायत कार्यकर्ता सुनीता ने गांव में 25 अवैध मकान निर्माण की पहचान कर उन्हें नोटिस जारी किया गया। कुछ मकान मालिकों ने अधिकारियों द्वारा अपने घरों को तोड़े जाने पर दुख व्यक्त किया है। उन्होंने कहा कि वे पहले ही बहुत पैसा खर्च कर चुके हैं, लेकिन उनके घरों को ध्वस्त करना सही नहीं है। उन्होंने कहा कि वे अपने घरों के निर्माण के बारे में पहले ही सतर्कता अधिकारियों के ध्यान में ला चुके हैं। पंचायत अधिकारियों ने आम लोगों के घर गिराए, लेकिन उनका आरोप है कि उन्होंने नाम मात्र के लोगों के घर गिराए हैं। अधिकारियों ने चेतावनी दी है कि जो कोई भी अवैध निर्माण करेगा उसे विध्वंस का सामना करना पड़ेगा। एनटीआर की सबसे छोटी बेटी कंटमनेनी उमामहेश्वरी की पोस्टमार्टम रिपोर्ट में कहा गया है कि उसने आत्महत्या की थी। जुबली हिल्स पुलिस को दी गई रिपोर्ट में उस्मानिया फोरेंसिक डॉक्टरों ने यह बताया। उमामहेश्वरी को उनके परिवार के सदस्यों ने इस महीने की पहली तारीख को अपने कमरे में मृत पाया था। पुलिस ने उमामहेश्वरी की बेटी दीक्षिता से जानकारी जुटाई। पुलिस को दी गई शिकायत में दीक्षिता ने कहा कि वह दोपहर बारह बजे कमरे में गई और लंच के समय बाहर नहीं आई। दीक्षिता ने पुलिस को बताया कि उमामहेश्वरी कुछ समय से तनाव के कारण स्वास्थ्य समस्याओं से पीड़ित थी। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में डॉक्टरों ने निष्कर्ष निकाला कि उसने फांसी लगाकर आत्महत्या की है। इससे पहले पुलिस ने उमामहेश्वरी की संदिग्ध मौत का मामला दर्ज किया था और पोस्टमार्टम रिपोर्ट के आधार पर इसे आत्महत्या मानकर जांच कर रही है। हैदराबाद के साई कुमार ने तेलंगाना स्टेट शूटिंग चैंपियनशिप में अपना दमखम दिखाया। उन्होंने गच्चीबौली स्टेडियम में आयोजित प्रतियोगिताओं में दो स्वर्ण पदक जीते। उन्होंने पुरुषों में 50 मीटर और राइफल प्रोन श्रेणी में 588 के स्कोर के साथ शीर्ष स्थान हासिल किया। कादिर और रमेश ने क्रमशः रजत और कांस्य पदक जीते। 10 मीटर राइफल में साई कुमार, मणिदीप और दारावत बैच ने पहले तीन स्थान हासिल किए। तेलंगाना में पिछले एक महीने से हो रही बारिश से लोग घबराए हुए। राज्य में बारिश हो रही है। मौसम विभाग ने कहा कि अगले तीन दिनों में राज्य में भारी बारिश की संभावना है। तीस से चालीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चलने का अनुमान है। खुलासा हुआ है कि प्रदेश में इधर उधर गरज के साथ हल्की बारिश होगी। अधिकारियों ने भी भारी बारिश के मद्देनजर लोगों को सतर्क रहने की सलाह दी है। मौसम विभाग ने कहा कि वह इस महीने की सात तारीख से पश्चिम बंगाल की खाड़ी से सटे पश्चिम बंगाल की खाड़ी में निम्न दबाव बनने की संभावना है। द्रोणी के प्रभाव से ग्रेटर हैदराबाद सहित रंगारेड्डी और मेडचल मलकाजगिरी जिलों में कई स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश हुई।